Welcome to MLT lab. Blood urea test को serum urea test भी बोलते हैं। तो यूरिया हमारे बॉडी का एक वेस्ट केमिकल है जो प्रोटीन के ब्रेकडाउन से लीवर में बनता है और एक्सेस जो है यूरिया किडनी के द्वारा फिल्टर होकर शरीर से बाहर निकल जाता है। प्रोटीन यानी अमाइनो एसिड के मेटाबॉलिज्म से पहले अमोनिया बनता है, फिर उस अमोनिया को हमारा बॉडी जो है यूरिया में कन्वर्ट कर देता है, क्योंकि अमोनिया जो है हमारी बॉडी के लिए ज़्यादा टॉक्सिक होता है यूरिया के कंपैरिजन में। हालांकि दोनों ही टॉक्सिक होता है, लेकिन यूरिया थोड़ा कम टॉक्सिक होता है अमोनिया के मुकाबले। फिर यूरिया जो होता है वो ब्लड में डिजॉल्व हो जाता है, लीवर से ब्लड में चला जाता है और फिर ब्लड जब किडनी में जाता है तो किडनी जो होता है वो ब्लड से जो है जो एक्सेस यूरिया होता है उसको किडनी के थ्रू फिल्टर करके शरीर से बाहर कर देता है। यानी कि जो 90 परसेंट जो यूरिया होता है ब्लड से वो हमारा किडनी फिल्टर करके यूरिन के थ्रू बाहर कर देता है, बाकी जो 10 परसेंट होता है वो हमारे ब्लड में रह जाता है। तो जो यूरिया ब्लड टेस्ट होता है इससे यही पता लगाया जाता है कि जो हमारे ब्लड में कितने अमाउंट में जो है वो यूरिया फिल्टर होने के बाद हमारे ब्लड में रह गया है, वो अमाउंट पता लगाया जाता है। हालांकि यूरिया जो है यूरिन टेस्ट से भी होता है, ये पता लगाया जाता है कि जो हमारे यूरिन में कितने अमाउंट में यूरिया जो है शरीर से बाहर होकर फिल्टर होकर शरीर से बाहर आता है। तो दोनों ही टेस्ट जो होता है अपनी फंक्शन को डायग्नोज करने के लिए किया जाता है कि हमारा किडनी सही से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, या अदर भी और भी लीवर की समस्या हो तो उस सब में भी डायग्नोज करने के लिए किया जाता है, लेकिन मेनली किडनी फंक्शन को डायग्नोज करने के लिए किया जाता है। और ये जो टेस्ट होता है urea test, वो किडनी फंक्शन टेस्ट का ही पार्ट होता है, तो अलग से हमें कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हालांकि कुछ डॉक्टर को कभी कभी लगता है कि अलग से हमें करवाने की ज़रूरत है तो अलग से भी करवाते हैं पेशेंट के सिम्टम्स और कंडीशन को देख के। तो इस टेस्ट के लिए जो है ब्लड सैंपल की ज़रूरत पड़ती है और दिन में यह टेस्ट आप कभी भी करा सकते हैं। इसके लिए फास्टिंग सैंपल की ज़रूरत देने की ज़रूरत नहीं है, आप दिन में कभी भी करवा सकते हैं। लेकिन जो है ब्लड टेस्ट करवाने से 24 घंटे पहले जो है किसी प्रकार का हैवी प्रोटीन डाइट जो होता है, सप्लीमेंट है, वो नहीं लेना होता है, नहीं तो फिर जो वैल्यू जो है थोड़ा बढ़ा हुआ मिल सकता है। इसका रिपोर्ट जो है सेम डे यानी कि तीन से चार घंटे में आपको मिल जाएगा। प्राइस जो है इसका डेढ़ सौ से दो सौ रुपये सिंगल urea test का होता है। और टोटल किडनी फंक्शन टेस्ट कराएंगे तो उसके अंदर सारे पैरामीटर्स आ जाएगा, जैसे यूरिया, यूरिक एसिड, क्रिएटिनिन हो गया और सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स भी हो गया, तो वो सारे आठ सौ नौ सौ में हो जाएगा आपका। और नॉर्मल रेंज की बात करें हम यूरिया ब्लड टेस्ट का, तो यूरिया का जो नॉर्मल रेंज होता है ब्लड में वो बीस से पैंतालीस एम जी पर डी एल होता है। यूरिया का वैल्यू बढ़ा हुआ मिलता है तो क्या कंडीशन हो सकता है, तो डिहाइड्रेशन में यूरिया का वैल्यू बढ़ जाता है, जैसे कि आपका उल्टी दस्त हो गया हो या पानी कम पी रहे हो, उस केस में डिहाइड्रेशन हो जाता है तो यूरिया का वैल्यू बढ़ जाएगा। या जो यूरिनरी ट्रैक में किसी प्रकार का जो है ऑब्स्ट्रक्शन यानी कि जो यूरिन पास करते टाइम जो है वो थोड़ा डिफिकल्टी हो, जैसे कि स्टोन के वजह से या स्वेलिंग के वजह से किडनी में या यूरिन ब्लाडर वगैरह में स्वेलिंग हो गया हो, तो इसके वजह से जो है यूरिया का वैल्यू बढ़ सकता है। या जो किडनी डिजीज जैसे कि होता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन जो रेट हो, जहाँ पर किडनी का फिल यूरिया का फिल्टर होता है उसमें अगर किसी प्रकार का कोई समस्या हो तो उस केस में भी जो है वो हमारा जो यूरिया है वो बढ़ सकता है। उसके बाद लीवर डिजीज, लीवर डिजीज जैसे कि अगर हमारा जो लीवर जो है वो प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म ठीक से नहीं कर पा रहा हो तो उस केस में भी जो है यूरिया का वैल्यू बढ़ जाता है। या आंत में सूजन हो गया हो, ब्लीडिंग हो रहा हो आंत में, तो इस प्रकार के यूरिया वैल्यू बढ़ जाता है। और किसी प्रकार का कोई कोमा में कोई पेशेंट चला गया तो उस केस में भी बढ़ जाता है। कोई ज़्यादा जल गया है तो उस केस में भी जो है यूरिया का वैल्यू बढ़ जाता है। या कोई ज़्यादा प्रोटीन ले रहा है शरीर में, खाना प्रोटीन जो वाले चीज़ ज़्यादा ले रहे हैं, हैवी प्रोटीन डाइट ले रहे हैं, सप्लीमेंट ले रहे हैं, तो उस केस में भी जो यूरिया का वैल्यू बढ़ जाता है, क्योंकि प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म से ही यूरिया बढ़ता है। तो ज़्यादा प्रोटीन लेने से हमारा यूरिया का वैल्यू भी ज़्यादा मिलेगा। तो बेसिकली तीन कंडीशन में जो है यूरिया का वैल्यू बढ़ा हुआ मिलता है। या तो आपका जो लीवर जो है ख़राब हो गया जिसकी वजह से जो आपका प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म ठीक से नहीं हो पा रहा हो, या आप प्रोटीन काफ़ी ज़्यादा ले रहे हैं, जो नॉर्मल अमाउंट में जितना लेना चाहिए उससे ज़्यादा प्रोटीन ले रहे हैं। उसके बाद या तो आपका किडनी जो है प्रॉपर जो है यूरिया यूरिया को फिल्टर नहीं कर पा रहा है शरीर से, तो इस वजह से जो यूरिया का वैल्यू जो है ज़्यादा हो जाता है ब्लड में। तो इस कंडीशनों में यूरिया का वैल्यू बढ़ा हुआ मिलता है। अब कौन कौन से कंडीशन में जो यूरिया का वैल्यू कम होता है, तो वैसे ही यूरिया का जो वैल्यू होता है वो कम नहीं होता है, मोस्टली बढ़ा हुआ मिलता है। लेकिन फिर भी जो लीवर अगर फेल्योर हो जाता है, किसी को लीवर डिजीज होता है उस केस में लो हो जाता है। अगर किसी प्रकार पोषक पदार्थ शरीर में जो न्यूट्रिशन कमी हो जाए तो उस केस में बढ़ जाता है। या कोई खाने में बहुत ही कम प्रोटीन डाइट ले रहा हो तो उस केस में भी जो है वो यूरिया का वैल्यू कम हो जाता है। या किसी के शरीर में ज़्यादा पानी भर गया हो, ज़्यादा पानी पीने से या ज़्यादा ओवर हाइड्रेशन हो गया तो इस केस में भी यूरिया का वैल्यू जो है वो कम हो जाता है।